जनपद अध्यक्ष ने एसपीएम एवं जनपद सदस्य परसराम पटेल का अपमानित करने के लगाए आरोप। जनपद अध्यक्ष संध्या सिंगारे ने जनपद सदस्य परसराम पटेल उर्फ राजा भैया एवं जनपद सीईओ के प्रभार में एसडीएम नितिन टाले पर लगाए आरोप। संबंधित विषय पर हमने परसराम पटेल उर्फ राजा भैया से भी बात करने की कोशिश की, लेकिन समय के अभाव के कारण उन्होंने बाद में मिलने की बात कही।
नमस्कार, मैं रूपेश कुमार उपस्थित हूँ आज पिपरिया में और मेरे साथ उपस्थित हैं पिपरिया की जनपद अध्यक्ष कुमारी संध्या सिंगारे जी और हम उनसे जानने आए हैं पिपरिया में एक विषय हम काफ़ी समय से मीडिया, सोशल मीडिया के माध्यम से देखने को मिल रहा था कि जनपद अध्यक्ष जी के साथ कुछ गलत हुआ और उनके जो संवैधानिक अधिकार हैं उनका हनन हुआ और उनका अपमान हुआ। तो हम उन्हीं से जानेंगे उनकी ज़ुबानी, क्योंकि हमने पेपरों में भी पढ़ा तो हमने अलग अलग विषय देखे और समझे। सारी बातें समझने के बाद अब हम उपस्थित हैं कुमारी संध्या जनपद अध्यक्ष पिपरिया जी के साथ और उन्हीं से बात करेंगे कि क्या विषय था और ये जो घटना हुई है वो कहाँ तक सत्य है और क्या सत्य है इसका। तो सबसे पहले मैम आपसे मैं जानना जानना चाहूँगा, बतौर आप जनपद अध्यक्ष मैम, जब जनपद की बैठक हो रही थी, हम वहाँ से आपसे जानना चाहेंगे कि क्या घटना क्रम था ये पूरा।
जनपद अध्यक्ष कक्ष सभागार में बैठक हो रही थी सभा कक्ष में। वहाँ पर मैं वहाँ पर उपस्थित हुई, सभी जनपद उपस्थित हुए। वहाँ जाने के बाद में मैं सभी जनपद सदस्यों को अपनी अपनी मांग रखना चाहिए था मेरे समक्ष। कार्यपालन अधिकारी नितिन टाले वहाँ भी उपस्थित थे। सीओ का चार्ज देख रहे हैं जो, उनको भी राजा परशुराम पटेल राजा भैया ने अपने लेटर पैड पर जो प्रस्ताव लिख कर लेके आए थे, उसमें मैंने हर प्रश्न पर अपनी आपत्ति जताई है, क्योंकि मैं एक जनपद अध्यक्ष हूँ। मुझे जनपद सदस्य सलाह दे सकता है, अपनी बात रख सकता है, क्योंकि ना कि वो आदेश दे सकता है। मैं एक अपने जो जहाँ क्षेत्र में अपनी इक्यावन पंचायत में जहाँ भी विकास होगा, मैं अपने सभी जनपद सदस्यों को राशि देना चाहती हूँ और मैं दूँगी भी।
तो मैं जैसे कि हम ये जो आपने बताया कि जो जो लेटर हैं राजा भैया जो सन, जनपद सदस्य भी हैं और भाजपा के मंडल अध्यक्ष भी हैं, तो जैसे कि हमने इसमें देखा कि उन्होंने एक लेटर बना के लाए थे जिसमें कुछ राशि आवंटन होनी थी, जैसा कि आपने यहाँ पे रखा भी है, तो ये सारी राशि आवंटन होनी थी, तो क्या इस पे आपसे सलाह नहीं ली गई?
नहीं, इसकी मुझे कोई जानकारी नहीं है।
तो सीधा केवल ये जो प्रस्ताव है जो बनाया गया है इसमें, ये सीधा प्रस्तुत कर दिया गया था?
जी, कार्यपालन अधिकारी को दिया गया था, जो सी ओ नितिन टाले उसको दिया गया था। इसकी मुझे कोई जानकारी नहीं और जो मुझे, मुझे जानकारी लगी, मैंने हाँ प्रस्ताव पे अपनी आपत्ति जताई है और मैं एक अनुसूचित जनजाति की महिला हूँ और मैं अपने अधिकार के लिए लड़ूँगी और मेरा जनपद अध्यक्ष पद पे जो अपमान हुआ है उसके लिए मैं अपने आखिरी दम तक लड़ूँगी और मैं हर अपनी अनुसूचित जनजाति महिलाओं को कहना चाहती हूँ कि अपने हक के लिए आवाज़ उठाएँ। तो मैं लड़की हूँ, रुकूँगी नहीं और झुकूँगी नहीं। अपने अधिकारों के लिए आखिरी दम तक मैं लड़ूँगी और एफआईआर की भी मैं मांग करती हूँ।
जैसा कि आपने अध्यक्ष जी को सुना कि यहाँ पर जो घटना घटी है सोहागपुर में जनपद अध्यक्ष जी के साथ, कि उनके अधिकारों का हनन हुआ, जो संवैधानिक अधिकार एक जनपद अध्यक्ष को दिए जाते हैं, उन अधिकारों को ताक में रखते हुए सीधे तौर पे अपने जो प्रभारी हैं वर्तमान में नितिन टाले सीओ के प्रभार में हैं, एसडीएम हैं, तो उनकी उनको सीधा तौर पे जो जनपद सदस्य हैं उन्होंने प्रस्ताव दिया और राशि आवंटन की बात रखी गई, जिसमें जनपद अध्यक्ष हैं उन्होंने अपनी कोई सहमति नहीं जताई है, ना ही उनसे इस विषय में कभी पूछा गया है। जानकारी के अनुसार हम देख भी रहे हैं कि आ, कुछ लोगों ने ये भी कहा, हमने मीडिया के माध्यम से ये भी देखा और मैम ने भी यही बताया कि जो जातिगत एक आ, हम देख रहे हैं कि जातिवाद देश में कहीं ना कहीं घटता हुआ दिखाई दे रहा है, परंतु यहाँ पर उसकी एक मिसाल देखने को मिली कि किस प्रकार से जातिगत घटनाएं भी हमारे देश में घट रही हैं और उसके कारण जो जो नेतृत्व करता है, जो हमारे क्षेत्र के माननीय सदस्य हैं और संवैधानिक पद पर हैं, उनका भी अपमान। जैसा कि दीदी हमने ये भी देखा कि आप भाजपा समर्थक भी हैं, भाजपा समर्पित अध्यक्ष भी हैं और आपके ही परिवार से सरपंच भी हैं, तो इसमें आपकी जो पार्टी है उसकी तरफ से आपके पक्ष में कोई बात रखी गई अभी तक?
नहीं, अभी मेरे यहाँ से कोई पार्टी ने किसी तरह की कोई बात नहीं रखी गई अभी तक।
परंतु आपने तो उनको ये सभी विषय की सूचना दे चुके हैं।
नहीं, सूचना अभी किसी को नहीं दी गई।
तो ये जो घटना घटी है इसको लेकर एसडीएम साहब का क्या कहना है?
एसडीएम सर का भी कोई कहना नहीं है, कुछ नहीं कहा अभी उसने।
जैसे कि जैसे दीदी हमने ये भी जानकारी मिली थी कि मीटिंग ख़त्म होने के बाद आपको एसडीएम महोदय जो कि अभी सीओ के प्रभार में हैं, उन्होंने आपको अपने चैम्बर में बुला के कुछ चर्चा की, क्या विषय था वो?
नहीं, एस जो अभी नितिन टाले सीईओ का चार्ज है, उनने बुलाया मुझे। मुझसे फिर बोला कि आप जैसे कमलनाथ की सरकार गिर गई थी, जैसी आपकी सरकार भी गिर जाएगी, आप चपड़ चपड़ करती हैं।
ऐसा उन्होंने कहा।
जी।
तो ये आपने देखा कि हमारे पिपरिया के माननीय एसडीएम जो कि वर्तमान में जनपद सीओ के प्रभार में भी हैं, उनका एक जनपद अध्यक्ष एक संवैधानिक पद के जो नेतृत्व करता है, उनके साथ कैसे व्यवहार थे, ये भी आपको इस देखने को मिला। आज पिपरिया में एक बड़ी घटना सामने निकल कर आ रही है, एक संवैधानिक पद को अपमानित करना, उसका अवहेलना करना, और ऐसी घटनाएं अगर देश में घट रही हैं तो हम कैसी उम्मीद रख सकते हैं एक स्वच्छ राजनीति और एक साफ राजनीति की। हम और भी आगे बात करते हैं। जैसे कि ये प्रस्ताव आपको उन्होंने बना के दिया था परशुराम राजा भैया पटेल जो कि जनपद सदस्य हैं वार्ड क्रमांक छः से, तो वो उससे आप क्यों सहम असहमत थे?
क्योंकि उसकी मुझे जानकारी नहीं थी भैया, मैं उसको देखती, समझती, उसके बाद में चर्चा करती, सभी जनपद सदस्यों से जानकारी लेती, उसके बाद उस किसको जा क्या चाहिए उसके बारे में सलाह कर। जब मुझे किसी भी चीज़ की जानकारी नहीं है तो मैं क्यों साइन करूँ?
तो आपके ऊपर कोई दबाव था क्या?
मुझे ऊपर राजा भैया पटेल बार बार कह रहा था आप सभी जनपद सदस्य सहमत हैं, आप क्यों नहीं हो, साइन करो इसमें। मैं क्यों करूँ?
तो इसमें क्या है, आपको क्या लगता है कि ये सब कोई प्लान करके किया गया था आपके खिलाफ?
नहीं, राजा भैया पटेल और जो कार्यपालन अधिकारी है नितिन टाले, वो दोनों की मिलीभगत, क्योंकि ये दोनों एक ही समाज गुजर समाज से आते हैं, क्योंकि ये दोनों दबाव बना। वो मैंने नितिन टाले एसडीएम से कहा कि बार बार आपत्ति लिखो, तो बोलने लगा मैं क्यों लिखूं।
तो आपने देखा कि कहीं ना कहीं जनपद अध्यक्ष के जो अधिकार हैं उनका हनन होता दिखाया दिखाई दे रहा है, साथ ही उन पर दबाव बनाने की बात भी सामने निकल कर आई है। अब हम संबंधित विषय पर भी आगे बात करते रहेंगे, परंतु ये गंभीर विषय है, इस विषय को समझना होगा कि यदि कोई व्यक्ति संवैधानिक पद पे है और उसके सम, अधिकारों का हनन होता है तो प्रशासन और शासन इस पर किस प्रकार की कार्रवाई करता है, ये देखने योग्य बातें होगी। तो मैम, आपसे अंतिम प्रश्न के तौर पर मैं ये पूछना चाहता हूँ कि क्या और अन्य प्रकार से कोई दबाव बनाने की कोशिश की गई क्या आपके ऊपर?
नहीं, मैं यही चाहती हूँ कि अब कोई भी घटना घटती है मेरे साथ या कोई भी कुछ होता है तो इसकी जवाब मेरे या मेरे परिवार के साथ कोई भी घटना घटती है तो इसकी जवाबदारी प्रशासन को देना होगा। कल कोई भी घटना घट सकती है, क्योंकि अब ए, मैं एक दलित समाज से एससी की महिला हूँ और ऐसी आजकल रोज घटनाएँ होती रहती हैं महिलाओं के साथ, तो कल क्या घटना घट जाए मेरे साथ, इसलिए मैं सदमे में हूँ और मैं विकास यात्रा में सारी जगह चली हूँ। तो जब से मुझे टाइफाइड है और अब इतनी बड़ी घटना मेरे साथ घटी गई है, इसकी मुझे बहुत दुखित हूँ।
तो आपने देखा कि मैं जनपद अध्यक्ष पिपरिया सुश्री संध्या सिंगारे जी के साथ था, जिन्होंने बताया पूरा विस्तार से, जिनके साथ पिपरिया में एक बड़ी घटना एक घटी जिसमें संवैधानिक अधिकारों का हनन हुआ, कहीं ना कहीं उन्हें अपमानित किया गया। तो इन सारे विषयों को लेकर हमने आपको परिचय कराया। संबंधित विषय पर आगे भी हम जो अधिकारी हैं या जो जिम्मेदार व्यक्ति हैं उनसे बात करेंगे क्या यह सत्य है, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे विषय बताए हैं कि एसडीएम महोदय द्वारा भी उन पर दबाव बनाने की कोशिश की गई। जनपद सदस्य राजा भैया परशुराम जी जो हैं सदस्य, जनपद सदस्य जी हैं, उनके माध्यम से भी उन पर दबाव बनाने की कोशिश की गई। तो इन सभी विषयों को लेकर हम आगे आपको अपडेट करेंगे और अन्य अधिकारियों से भी बात करेंगे। तो चलते हैं हम अन्य विषय पर और लोगों से मिलते हैं और आगे की अपडेट आपको दिखाते हैं। आपको बताया था, हमने जनपद अध्यक्ष संध्या सिंगारे जी से बात करी और उन्होंने जो आरोप लगाए प्रशासन पर, तो मैं उनके साथ हूँ जो प्रभारी सीईओ है, अनुविभागीय अधिकारी हैं, तो हम उन, उनके साथ हैं नितिन टाले जी।
टाली जी, मैं ये जानना चाहूँगा सर कि जो उन्होंने आरोप लगाया है कि आपके एसडीएम के और जो प्रभारी सीईओ हैं उनके और जो जनपद सदस्य हैं राजा भैया राजा भैया परशुराम, तो उनकी साठगांठ से ये प्रस्ताव बनाया गया और एवं उस पर दस्तखत करने के लिए, प्रस्ताव पारित करने के लिए दबाव बनाया गया।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। जो भी प्रस्ताव वहाँ सदन में पारित हुए हैं वो सदस्यों के बहुमत से पारित हुए हैं।
हम्म। अच्छा मैम, सर एक विषय ये भी निकला है कि आपने उनको सारे पत्रकारों के बीच में बुलाया, सामने बुलाया और साम, सामने से बुलाया और चैम्बर में ले जाके आपने धमकाया कि भाई यदि आप जो है इनके साथ कोऑपरेट नहीं करेंगे तो कांग्रेस सरकार जैसे गिर गई वैसे आप भी, आपकी सरकार भी गिर जाएगी, आप घर बैठ जाओगे।
नहीं नहीं, ऐसा कहीं कुछ नहीं है, व्यर्थ आरोप है ये।
अच्छा।
सामान्य चर्चाएं होती रहती हैं, बाकी और कोई विषय नहीं है।
हम्म। एक विषय की उन्होंने ये भी कहा है कि भाई जो एस डी एम महोदय हैं वे और राजा भैया जो कि एक ही जाति से हैं, इस वजह से एक जातिगत दबाव भी मुझ पर बनाया जा रहा है।
अब मैं ढाई साल से यहाँ पर हूँ, आप सभी लोगों से पता कर सकते हैं कि यहाँ पर सिर्फ किसी जाति के लिए बैठे हैं या सभी लोगों के लिए बैठे हैं, पता कर सकते हैं यहाँ पर, है ना। Thank you.
धन्यवाद।
अपने शहर, अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि खबर हमारी, फैसला जनतंत्र का।